बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Jobs of the day channel में खुशामदीद। दोस्तों, वीडियो की जानिब बढ़ने से पहले तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि और भी इसी तरह की वीडियोस आपको बआसानी मिल सके। दोस्तों, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से नई वैकेंसीज का ऐलान कर दिया गया है, जिसके ऐड मैं अभी आपको दिखाऊंगा। दोस्तों, आप देख सकते हैं नंबर 1 पे जो पोस्ट है वो है असिस्टेंट डायरेक्टर की। इसके लिए मास्टर डिग्री रिक्वायर है और मुतल्लिका फील्ड का एक्सपीरियंस रिक्वायर है। और दोस्तों नेक्स्ट है deputy chief, इसके लिए जो डिग्री रिक्वायर है वो है मास्टर डिग्री और मुतल्लिका फील्ड का एक्सपीरियंस भी रिक्वायर है। दोस्तों आगे एज भी लिखी हुई है। उसके बाद नेक्स्ट है दोस्तों डायरेक्टर की, इसके लिए LLM require है क्वालिफिकेशन और मुतल्लिका फील्ड का एक्सपीरियंस रिक्वायर है और उम्र की हद भी आगे मेंशन है। उसके बाद नेक्स्ट है डिप्टी डायरेक्टर IT, इसके लिए दोस्तों क्वालिफिकेशन जो रिक्वायर है वो है मास्टर डिग्री और मुतल्लिका फील्ड का एक्सपीरियंस रिक्वायर है, वो भी आगे मेंशन और उम्र की लिमिट है जो वो भी आगे मेंशन। उसके बाद है डिप्टी डायरेक्टर रिव्यूअर, इसके लिए दोस्तों जो क्वालिफिकेशन है वो है LLM और इसके लिए मुतल्लिका फील्ड का एक्सपीरियंस रिक्वायर है वो मेंशन है आगे। उसके बाद है नेक्स्ट असिस्टेंट डायरेक्टर रिव्यूअर, उसके बाद इसका भी एक्सपीरियंस और उम्र के हद आगे मेंशन है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है असिस्टेंट डायरेक्टर एनफोर्समेंट, इसके लिए जो क्वालिफिकेशन दोस्तों रिक्वायर है वो है LLB और मुतल्लिका फील्ड का एक्सपीरियंस भी रिक्वायर है। उसके बाद नेक्स्ट है computer operator, उसके बाद है junior executive proof reader, next है इसी तरह इंस्पेक्टर इन्फोर्समेंट। दोस्तों हर पोस्ट के आगे उसकी उम्र की हद और उसका एक्सपीरियंस रिक्वायर है, आप देख सकेंगे। उसके बाद नेक्स्ट है लेक्चरर फीमेल जियोग्राफी, उसके बाद है चीफ डॉक्यूमेंटेशन ऑफिसर। दोस्तों हर पोस्ट के आगे उसका एक्सपीरियंस और उम्र की हद उसकी मुकम्मल डिटेल्स मेंशन है, आप देख सकेंगे। और डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक भी दिया जाएगा ऐड का। इसका दोस्तों मैं आपको अप्लाई करने का तरीका बताऊंगा, आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है। मैं बता चलता हूँ आपको कि आपने इसमें इस वेबसाइट के थ्रू अप्लाई करना है ऑनलाइन। और एक और बात दोस्तों, आपने जो फी जमा करवानी है वो है 16वें से 17वें स्केल के लिए आपने 300 फीस जमा करवानी है और 18वें स्केल के लिए 750 और 19वें स्केल के लिए 1200 और 20वें से ऊपर तक के लिए आपने 1500 फी जमा करवानी है। फी जमा करवाने के बाद दोस्तों आपने जो चालान फॉर्म की डिपॉजिट स्लिप है वो आपने आगे नहीं भेजनी, वो अपने पास रखनी है। जब आपका टेस्ट होगा वो आपने प्रूफ के तौर पर लेके जानी है अपने साथ। तो दोस्तों मेरे पास इसकी गाइडलाइंस अप्लाई करने के लिए PDF file में पड़ी है, वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा और उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। उसके बाद दोस्तों इसकी जो वेबसाइट है ये मेंशन है www.fpsc.gov.pk। आपने यहाँ ये पेज ओपन होगा तो आपने अप्लाई ऑनलाइन पे लेफ्ट साइड पे लिखा होगा क्लिक करना है। उसके बाद आपका आपने अपनी पोस्ट है जिस जॉब के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उस पर क्लिक करना है। उसके बाद नेक्स्ट आपने अपना डाटा, नाम, CNIC number आपका और इसी तरह आपका मुकम्मल बायोडाटा आपने फिल करना है। उसके बाद आपने नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करना है। जब आप दोस्तों सिलेक्ट करेंगे एक जॉब तो ये बता देगा कि आप इसके लिए क्वालिफाई कर रहे हैं। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट है आपने यहाँ डेट मेंशन करनी है। दोस्तों आपने इसकी फी जो जमा करवानी है वो है नेशनल बैंक में आपने जमा करवानी है, ठीक हो गया। उसके बाद नेक्स्ट आपने दोस्तों आपने अपनी यहाँ पिक्चर अपलोड करनी है इसी तरह। उसके बाद आपने यहाँ अपना एजुकेशन पे क्लिक करेंगे तो आपका आप अपनी एजुकेशन की डिटेल्स लिखेंगे। उसके बाद आपने एक्सपीरियंस की जो डिटेल्स है आप वो लिखेंगे। आप सब ये आप मुकम्मल तौर पर यहाँ डिटेल्स देंगे। उसके बाद जब आपका मुकम्मल तौर पर अप्लाई हो जाएगा तो आप यहाँ से प्रिंट आउट उसका निकाल सकते हैं। आपको जो भी मैसेज आएगा सिम पे वो आपने याद रखना है, वो आपका ट्रैकिंग आईडी नंबर होगा। ये देखें जैसे मेंशन है सर। उसके बाद अगर आपने चाहते हैं आपने कोई चेंजिंग करनी है, एडिट या अपडेट करनी है अपनी एप्लीकेशन, यहाँ नंबर 4 पे क्लिक करेंगे तो आप इस तरह अपनी एप्लीकेशन में चेंजिंग भी कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ अपडेट पे क्लिक करेंगे तो आपकी एप्लीकेशन अपडेट हो जाएगी। इस तरह आपका मुकम्मल तौर पर अप्लाई हो जाएगा दोस्तों। तो ये इस तरह का आपका फॉर्म निकलेगा जिसका आपने प्रिंट आउट निकालना है। दोस्तों इसमें मैं बताया चलता हूँ, इसकी जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो है 16 सितंबर। इसका सिर्फ ऑनलाइन अप्लाई करना है। किसी भी दोस्त को कोई भी मसला हो कमेंट करके पूछ सकता है। डिस्क्रिप्शन में इसकी ऐड का और अप्लाई ऑनलाइन के जो फॉर्म है इसका आपको लिंक दिया जाएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।